नमस्कार भारत के पहले डिजिटल मोबाइल न्यूस चानल मेटो टेवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामेका वुलेटिन के शुरुआत करते हैं हेडलाइन से बीजेपी अधक्षी रहेंगे अमिश्वा विधायक दल की बैठक से निकलेगा गुजरात का नया सीम आज राजेपाल को अपना इस्तिफ़ा सौपेगी सीम अनुदिबेन पठेल पीम मोदी के गड़ में अपनी पकड़ खो रही बीजेपी आरेसेस ने गुजरात में करवाया सर्वे अभी हुए चुनाफ तो 60 सीटों पर सिमठ जाएंगी बीजेपी बुलन शेहर गैंग रेप पर आज़स अभा में हंगामा सदन में चर्चा की मांग नकवी ने मांग का किया समर्थन माया ने यूपी में बढ़ते क्राइम ग्राफ पर केंद्र को घेरा यूपी बीजेपी प्रवक्ता ने कहा बुलन शेहर जैसी घटना आज़म खान के साथ हो तो खुल जाएंगे उनकी आँख गैंग रेप की घटना को आज़म ने बताया था विपक्षियों की साजिश और चिंकार अश्रिकार केस में सल्मान के खिलाफ सुप्रीम कोट जाएंगी राजस्थान सरकार मंत्री मंदल की वैठक में हुई चर्चा राजस्थान हाई कोट से सल्मान को किया थबरी राजसभा में बुधवार को यूपी की बदतर होती जा रही कानून विवस्था को लेकर हंगामा हुआ कारवाई के दौरान उत्रप्रदेश में हो रहे गैंग रेप का मामला भी उठा सांसदों ने सदन में इस विश्य पर चर्चा की मांग की बीजेपी नेता मुकतार अबास नक्वी ने भी इस मांग का समर्थन किया नक्वी ने कहा कि महिलाओं के खिलाफ को रहे अपराधों पर राजनीती नहीं की जानी चाहिए नक्वी बोले कि अगर सदन चाहता है तो इस मुद्धे पर बहस हो तो हम इसके लिए तयार है वही बीएसपी सुप्रीम मायवती ने यूपी में बढ़ते क्राइम ग्राफ को लेकर केंद सरकार को घेरा क्या केंद सरकार ने समाजवादी पार्टी के साथ साथ गाठ की हुई है गुजरात की सीम आनन्दी बेंट पतिल का इस्तिफ़ा बुदवार को बीजेपी संसदिय बोर्ट की बैठक में मन्जूर कर लिया गया कि इंजरुमंत्री एम वेंग के नाइडू ने इसके बारे में जानकारी दी बैठक खतम होने के बार नाइडू ने बताया कि आनन्दी बेंट जी आज राजभवन जाएंगी और अपना इस्तिफ़ा राजपाल को सौब देंगी बीजेपी अध्यक्ष अमित शां के सीम बनाए जाने के सवाल पर उन्होंने कहा कि ऐसा सवाल ही नहीं है पार्टी चाहती है कि वे राश्ट्री राजनीती में नितित्व करें नए सीम के सवाल पर उन्होंने कहा कि नितिन गटकरी और सरूज पांटिया को पर्यावे शक नियुक्त किया गया है वे दोनों गुजरात जाएंगे और विधायकों के साथ बैठक करेंगे उसके बाद ही नए सीम के नाम पर फैसला होगा गौर्तलब है कि आनंदी बैन ने अपनी उम्र का हवाला देते हुए फेस्बुक पर इस्तिफे की घोशना की थी पिये मोधी और बीजेपी अध्या अक्षामित शाह का गड़ माने जाने वाले गुजरात में आपार्टी अपनी पकड़ खोती जा रही है राश्ट्य स्वें सेवक संग और बीजेपी के सर्वे में ये खुलासा हुआ है कि अगर इस वक्त गुजरात में चुनाव हुए तो पार्टी को विधान सभा की 182 में से 60 से 65 सीटों के साथ ही संतुष्ट होना पड़ेगा आरेसेस और बीजेपी निराज्जी में दलित आंदोलन के बाद ये सर्वे क्षिन करवाया सर्वे के लिए संग प्रचारकों ने लोगों से फीडबाक लिया सर्वे में ये भी सामने आया है कि उना की घटना के बाद दलितों ने बीजेपी से दूरी बना ली है पार्टिदार आरक्षन और दलित आंदोलन की वज़ा से पार्टी की छवी को इतना नुकसान पहुँचा है कि 2017 के चुनावों में बीजेपी का 18 सीतों पर भारी अंतर से चुनाव हन अतै है हलकि आरेसेस ने ऐसे किसी भी सर्वे की बाद से इंकार किया है और कहा है कि बीजेपी खुद ऐसे सर्वे करवा सकती है यूपी बीजेपी के प्रवक्ता आईवी सिंग ने उत्तर प्रदेश सरकार में मंतरी आजम खान पर विवादर ट्विट किया है आईपी ने ट्विट किया है कि मिया आजम खान की बेटी और बीवी से गैंग रेप हो जाए तब आजम खान की आँख फुलेगी बुलन शहर हाईवे पर बारा साल की बेटी मा के साथ गैंग रेप पर उच्छी बात कही यूपी की कैबिडिट मंतरी आजम खान निरामपुर में कहा था कि हमें इस तरहा के संग्यान लेना चाहिए कि कही कोई विपक्षी विचार धारा जो सत्ता में आना चाहती है सरकार को बदनाम करने के लिए कोई कुकरम तो नहीं कर रही है कुछ भी हो सकता है उन्होंने कहा कि चुनाव नजदीक है और विपक्ष सत्ता पाने के लिए किसी भी हद तक गिर सकता है बिलन शहर में 29 जुलाई की रात मा बेटी के साथ सामोहिक दुशकर्म हुआ इसके पीछे राजनीती साजिश हो सकती है सत्ता की लोभी कई पार्टिया किसी भी हद तक जा सकती है राजस्तान हाई कोट द्वारा बॉलिवूड अक्ट सल्मान खान को 98 में जोधपुर में चुइंकारा के श्रिकार समबंदी दो मामनों में बरी करने के फैसले को प्रदेश सरकार सुप्रीम कोट में चुनाती देगी राजस्तान के संसिदिय कारे एवंग विधी मंतरी राजेंदर राठों ने मुख्य मंतरी की अध्यक्षता में हुई मंतरी मंदल की बैठक के बाद समधाता उसे बातशीद के दोरान एक सवाल के जवाब में कहा कि सरकार सल्मान खान के मामली में गुण अवगुण पर अवलोकन कर रही है सरकार ने नियाले के फैसले को चुनौती देने का मन बना लिया है गौरतलब है कि राजिस्थान हाई कोर्ष 25 जुलाई को दिये गए फैसले में भवाद और मतहनिया में चुंकारा के शुकार सम्बंदी दो मामलों में सजा के खिलाफ सल्मान की याचिका को सुखार कर उन्हें दोनों मामलों में बरी कर दिया था कौंकन में भारी बारिश की वज़ा से आई बार के चलते राइगड जिले में मुंबाई गोवा हाईवे पर एक पुल तूट गया इस हादसे में कुछ गाडियां बहने की वज़ा से 22 लोगों के बह जाने का अंदेशा है पुल तूटने के बाद NDRF राखत और बच्चाव के काम में जुटा है NDRF की प्रात्मिक तफसे हुए लोगों को सरक्षृत निकालने की है आपको बता दे कि ये पुल बिटिश काल में बना था दरसल इस जगहा पर आस पास दो पुल है जो पुल तूटा है उसका इस्तमाल गोवा से मुंबाई के ट्राफिक के लिए किया जाता है दूसरे पुल का इस्तमाल मुंबाई से गोवा जाने के लिए होता है हादसे के बारे में सीएम देविंद्रुफर नविस को जानकारी दे दी गई थी जिसके बाद से ही सीम पूरे हालात पर नजर बनाए हुए हैं हाईवे पर पुल वेहने के बाद NDRF राहत और बचाफ के काम में जुटा है यूपी में कॉंग्रेस को मुकाबले में खड़ा करने की रणनीती के तहट मंगलवार को सोनिया गांधी ने पीएम नरेंद्र मोदी के गड़ वार नसी में जबरदस रोट शो किया हाला की तबियत खराब हो जाने की वज़ा से वे इसे पूरा नहीं कर सकी बाबत पूर एइपोर्ट पर उनका शुरुवाती इलाज हुआ इसके बाद देरात करीब साड़े ग्यारा बजे उन्हें चाटट विमान से दिल्ली लाया गया जहां प्रियांका गांधी और वरिश नेता गुलाम नभी आजाद पहले से मौजू थे वायनसी में सोनिया गांधी को आठ किलोमीटर के रोड शो में लोगों का भरपूर समर्थन मिला सडकों पर उम्रे हुजूम के बीच सोनिया का काफिला जिधर से गुजरा उधर लोग पत्रियां पर फूल माला लेकर पलक पावडे विचाए मिले पश्चिम बंगाल राज्वे का नाम जल्द ही बदल सकता है राज्वे काबिनिट ने सोनवार को इसके लिए सहमती दे दी है प्रदेश की सीय ममता बैनर जी वेस्ट बंगाल नाम से वेस्ट को हटाना चाहती है इसलिए नया नाम अंग्रेजी में बंगाल और बंगाली में बंगला या बंग रखा जा सकता है प्रदेश सरकार के मंतरी पार्थ चाटर जी ने बताया कि जल्द ही विधान सभा का विशेश सत्र बुलाकर इस विश्चिय पार चर्चा की जाएगी तब तक अंग्रेजी नाम को बरकरा रखा जाएगा उन्होंने बताया कि प्रदेश का नाम बदलने के पीछे अंग्रेजी की वर्ण माला की वज़ा है और ये नई मांग नहीं है आपको बता दे कि साल 2011 में वेस्ट बंगाल का नाम बदल कर पश्चिम बंग करने पर राय शुमारी का रवाई की गई इसके लिए प्रदेश में सर्वदलिय बैठक भी बुलाई गई थी साओधी अरब में अपनी नौकरियों से हाथ धो चुके हजारों भारतियों के हालात का जायजा लेने विदेश राजमंत्री वीके सिंग जिद्धा पहुचे वहाँ वैस्वदेश वापसी के इच्छुक भारतियों के लिए अपचारिकताएं पूरी करेंगे इससे पहले विदेश राजमंत्री मजे अकबर ने साओधी अरब के राजदूद साओध बिन मुहम्मद अलसाती से मुलाकात कर भारतियों की स्थिती पर चर्चकी अकबर ने मंगलवार को ट्विट कर ये जो अनकारी दी उन्होंने कहा साओधी सरकार की ओर से भारतिय कामगारों और अन्यमुद्दों को सुलजाने का भरोसा दिया गया है आपको बता दे कि खाडी में अर्थ व्यवस्था के चर्म राने से साओधी अरब में हजारों भारतियों की नौकरी चली गई है आर्थिक तंगी के कारण भोजन खरीदने में असमर्थ लोगों को भारतिय मिश्वन ने भोजन उपलप्त करवाया बुलन शेहर कांड की संसनी अभी थमी नहीं की बरेली में भी दिली हाईवे किनारे एक नीजी स्कूल की सिक्षिका से तीन दरिंदो के अगवाकर गैंग रेप करने का मामला सामने आया है जब सिक्षिका स्कूल जाने के लिए घर से निकली थी तब ही बीच रास्ते से वैन सवारतीन युवकों ने उसका अफरन कर परसाखेड़ा इंडस्ट्रियल एरिया के आगे खेट के पास ले गए और वहाँ वैन में ही गैंग रेप की वारदात को अंजाम दिया इस जोनान आरोपियों ने फोटो भी कीच लिये डरी सहे मीसिक्षिका घर पहुँची और परिजनों को जानकारी दी जिसके बाद परिजनों ने इसकी शिकायत सीबी गांज उथाने की जिस पर पुलिस ने जादव की सजा बढ़ाने और पेरोल नहीं दिये जाने की मांग की है सरकार ने शपत पत्र के साथ यूपी सरकार से बदायू में चल रहे एक मुकदमे में पेशी को लेकर विकास यादव और विशाल यादव बार बार यूपी जाते थे ऐसी सूचना थी कि ये वहाँ पेश होने के नाम पर मौज उड़ाते हैं डीटीसी बसों के बेड़े में और बसे जोडने में केजरिवाल सरकार भले ही नाकाम रही हो लिकिन अब सरकार फीडर बसों की नई योजना लेकर आने वाली है ट्रांसपोर्ट डिपार्टमिन डीटीसी के जरिये फीडर बस चलाने की तयारी कर रहा है दलील ये है कि ये बसे उन इलाकों तक लोगों को सफर की सुविधा मुहिया कराएगी जहां अभी डीटीसी बसे नहीं पहुँच पाती है दली सरकार ऐसी हजार बसे लाने की तयारी कर रही है ये बसे मौझूदा लोग फ्लोर बसों से चोटी होंगी और भीट भरे और संकरे रूट पर चलाई जा सकेंगी दली सरकार के परिवहन मंतरी सतेंद्र जैन ने इस योजना की पुष्टि की है उन्होंने कहा है कि सामने प्रक्रिया में करीब आठ महीने लगते हैं लेकिन नई फीडर बसों की सुवीधा दिली वालों को जल्द से जल्द मिल सके इस बात को ध्यान में रख कर फीडर बसों को खरीदने और उन्हें सड़क पर उतारने की योजना पर तेजी से काम किया जा रहा है हिमाचल प्रदेश हाई कोट ने BCCI और ध्यक्ष अनुराक ठाकुर और हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसियेशन के खिलाव दर्ज प्रात्मेकी को खारिच कर दिया है ये प्रात्मेकी 8 अपरिल 2014 को धरमशाला में क्रिकेट स्टेडियम बनाने के लिए शिक्षा विभाग की जमीन पर अतिक्रमन करने के आरोप में दर्ज की गई है नैदिश राजिव शर्मा ने धरमशाला कोट में आरोपियों के खिलाफ लगाए गए चार्ज और लंबित अपराद हिक मामले को भी खारिच कर दिया है नैदिश राजिव शर्मा ने HPCA और अनुराग ठाकुर की ओर से दायर याचिका को स्विकार करते हुए कहा कि प्रात्मिकी और चालान में कही भी ये प्रतीत नहीं होता कि कोई अपराद भारतिय डंड सहिता की अधारा के तहट किया गया है हिमाचल सरकार ने लाखों करमचारियों को जटका देते हुए जीपी एफ पर ब्याजदर घटा दी है इसे 8 दशवलव 8 प्रतिशवत से घटा कर 8 दशवलव 1 प्रतिशवत कर दिया है राजसरकार के वित विभाग ने इसके आदेश जारी कर दिये हैं ये फैसला 1 अपरिल 2016 से 30 स्टमबर 2016 तक लागू होगा केंद सरकार की ओर से इस वित वर्ष की पहली जमाही के लिए जीपी एफ की ब्याज दर को घटाने के बाद ही हिमाचल सरकार ने ये फैसला किया है प्रदेश में वर्ष 2003 से पहले नियमित किये गए करमचारियों को जीपी एफ मिलता है वर्ष 2003 से पहले नियमित किये गए करमचारियों की संक्या हिमाचल से लगभग 2 लाख है नेपाल की नए प्रधान मंतरी का चनाव आज होने जा रहा है इस चनाव में माउवादी सुप्रीमो प्रचंड का भारी बहुमत से जीतना तै है मंगलवार को हुए नामंकन दाखिल में सिर्फ प्रचंड ने ही उमिदवारी पेश की है लेकिन पी एम पद हासिल करने के लिए प्रचंड को संसद में बुधवार को होने जा रहे मदान प्रक्रिया में अपना बहुमत साबित करना होगा 84 सीटों के साथ नेपाल के संसद में तीसरे नंबर की पार्टी माववादी के अध्यक्ष प्रचंड को सबसे बड़ी पार्टी नेपाल कॉंग्रेस के 2007 संसदों का समर्थन हासल है इसके अलावा मधेशी दलों के 56 राजतंत्र समर्थक राश्ट्रिय प्रजातंत्र पार्टी के 35 सहित करीब 400 संसदों का समर्थन मिलना तै है केपी ओली की सरकार में मुख्य साज़दार रहे माववादी ने हाली में समर्थन वापिस लेकर अविश्वास प्रस्ताव पेश किया था रियो ओलम्पे के शुरू होने से पहले भारत को लगाता जटके लग रहे हैं एक के बाद एक भारती एतले दोपिंग के डंग का शिकार हो रहे हैं 200 मीटर दोड के धावग धर्मबीर सिंग नादा द्वारा लिए गाई डोप टेस्ट में फेल हो गए हैं दोप टेस्ट में फेल होने के कारण धर्मबीर सिंग रियो के लिए उड़ा नहीं भर सके हाला कि नाडा ने अभी तक अधिकारिक तौर पार Athletics Federation को इस बारे में सूचत नहीं किया है लेकिन मैं मान रहे हैं कि ये डोपिंग है रियो जाने वाले धर्मबीर एकलोते पुरुष धावक है धर्मबीर हर्याना के रो तक से आते हैं इस साल जुलाई में बंगलिरू में हुए इंडियन ग्रामप्री Athletics इवन्ट में धर्मबीर ने 20.50 सेकंड के ओलंपिक मार्क को 20.45 सेकंड में पूरा कर लिया था 2015 में 21.50 चैंपिन्शिप के दौरान धर्मबीर ने 22.66 सेकंड की टाइमिंग के साथ मशूर धावक मिलखा सिंख का रिकॉर्ड तोड़ा था जमेका टेस्ट के चोथे दिन ही भारत को बड़ी जीत की सुगंध मिल गई थी लेकिन बारिश ने टीम इंडिया का काम बिगार दिया चोथे दिन बारिश ने लगभग देड़ घंटे का खेल बाधित कर दिया लेकिन लंच से पहले 16 ओवर के अंदर ही ताबड तोड चौर विकेट जटक लिये थे और भारत अब जीत से 6 विकेट दूर रह गया था लेकिन बारिश ने आगे का खेल होने नहीं दिया बारिश के कारण खेल काफी देरी से शुरू हुआ लेकिन लंच तक वेसिंडीज ने महज 48 रन पर अपने 4 विकेट कवा दिये थे लेकिन इसके बाद का खेल नहीं हो सका जिसे दो सत्र पूरे बेकार चले गए वेसिंडीज को पारी की हार तालने के लिए अभी 256 रन और बनाने होंगे इससे पहले टीम इंडिया ने अपनी पहली पारी 9 विकेट पर 500 रन पर उस समाई घोशित कर दी पहली पारी के अधार पर मेजबान टीम 304 रन से पिछड़ी हुई है खबरों के सफर में फिलहाल उतना हैं देश दुनिया की पलपल की खबरों के लिए बने रही है मैं टो टीवी के साथ नमस्कार